Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Steel के बारे में। Tata Steel के क्वार्टर टू के नतीजे आ चुके हैं दोस्तों, और साथ में दो बड़ी खबरें भी निकल के आई है। उन सभी बातों के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और इन खबरों का इम्पैक्ट हमें Tata Steel के Share Price के ऊपर किस तरह का पड़ता हुआ देखने को मिल सकता है, शॉर्ट टर्म में किस तरह के लेवल और टारगेट आ सकते हैं, उसके बारे में भी हम चार्ट के ऊपर एनालिसिस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ पूरा का पूरा बने रहे। तो जैसा कि देखा जाए तो फ्राइडे के दिन हमें Tata Steel में तकरीबन चौदह रुपये की बढ़ोतरी के साथ ट्रेड करता हुआ Tata Steel नज़र आया था, और परसेंटेज में देखा जाए तो तकरीबन तीन परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल रही थी फ्राइडे के दिन। और दोस्तों ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी फ्राइडे के दिन। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि फ्राइडे के दिन किस तरह का कारोबार देखने को मिल रहा है, उसके बाद हम रिजल्ट्स को एनालिसिस करेंगे और जो खबर निकल के आई है उसके ऊपर भी हम एनालिसिस करेंगे और पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने Tata Steel को सर्च करके रखा हुआ है। और फ्राइडे के दिन के कारोबार की डिटेल्स की बात करें तो जैसा मैंने आपको बताया तकरीबन चौदह रुपये से भी ज़्यादा की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी चार सौ तिहत्तर रुपये पंद्रह पैसे पे, और जो ओपनिंग देखने को मिली वो तीन रुपया गैप डाउन ओपनिंग हुई थी चार सौ सत्तर रुपये पंचासी पैसे पे, और हाई बनाया चार सौ अट्ठासी रुपये का और लो देखने को मिला चार सौ पैंसठ रुपये का। और फाइनली जो क्लोजिंग हुई और चार सौ छियासी रुपये पचपन पैसे के आसपास हमें क्लोजिंग देखने को मिली है। और डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करें दोस्तों तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई थी फ्राइडे के दिन वो तकरीबन दो करोड़ चौंतीस लाख अठारह हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है बत्तीस लाख दस हज़ार और डिलीवरेबल परसेंटेज निकल के आ रहे हैं वो तेरह परसेंट के आसपास के डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। तो अच्छा खासा हाई बनाया था और क्लोजिंग भी हमें हाई के आसपास ही देखने को मिली है। अब दोस्तों जो रिजल्ट्स आए हैं वो किस तरह के आए हैं वो उसके ऊपर हम नज़र कर लेते हैं, वीडियो के साथ बने रहे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम Tata Steel के क्वार्टर टू के नतीजों के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे जो हम नतीजे देखने वाले हैं वो कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स देखने वाले हैं। और यहाँ पे जो आपको फिंगर सारी देखने को मिलेगी वो करोड़ में देखने को मिलेगी। और यहाँ पे जो प्रिंट है दोस्तों वो थोड़ी सही नहीं है, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए। और यहाँ पे हम कंपेयर करेंगे कि क्वार्टर टू क्वार्टर किस तरह के डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं रिजल्ट्स में और ईयर टू ईयर किस तरह के डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टोटल इनकम की। तो इस क्वार्टर में जो आपको टोटल इनकम देखने को मिलेगी दोस्तों वो निकल के आ रही है साढ़े तीस हज़ार तीन सौ चौहत्तर करोड़ की इनकम देखने को मिल रही है इस क्वार्टर में, जो कि पिछले क्वार्टर में रही थी इनकम वो चौबीस हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़। तो यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर हमें इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और अगर हम ईयर टू ईयर बात करें दोस्तों तो सितंबर 2019 में जो इनकम रही थी वो चौंतीस हज़ार सात सौ बासठ करोड़ की इनकम रही थी। तो ओवरऑल यहाँ पे देखा जाए तो ईयर टू ईयर भी हमें अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है इनकम में, और क्वार्टर टू क्वार्टर तो काफ़ी बढ़िया हमें इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और अगर हम एक्सपेंसेस की बात करें तो कंपनी ने किस तरह के खर्चे किए थे उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। तो मैं पेज को थोड़ा स्क्रॉल करता हूँ और जैसा कि यहाँ पे मैं पेज को थोड़ा और जूम कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा देखने में आसानी रहे, लेकिन ज़्यादा जूम करूँगा तो दोस्तों जो वर्ड्स है वो ज़्यादा फट जाएंगे। तो यहाँ पे जो एक्सपेंस देखने को मिल रहा है वो टोटल एक्सपेंस देखा जाए दोस्तों तो इस क्वार्टर में जो एक्सपेंस रहा था वो पैंतीस हज़ार दो सौ चौवालीस करोड़ का एक्सपेंस रहा था। इतना खर्चा किया था, जो कि पिछले क्वार्टर में जो खर्चा रहा था वो सत्ताईस हज़ार आठ सौ बयानवे करोड़ का खर्चा रहा था, जो कि पिछले साल देखा जाए तो चौंतीस हज़ार सात सौ अट्ठावन करोड़ का। तो क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पे खर्चा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि इनकम में भी हमें बढ़ोतरी देखने को मिली थी, तो डेफिनेटली खर्चा भी यहाँ पे बढ़ेगा। और ईयर टू ईयर देखा जाए तो ईयर टू ईयर भी हमें यहाँ पे खर्चा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तकरीबन एक हज़ार करोड़ के आसपास का खर्चा यहाँ पे बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। और अगर तो दोस्तों कंपनी ने जो खर्चा किया है, इन खर्चों को आप इन इनकम में से माइनस कर दोगे तो आपको जो नेट प्रॉफिट देखने को मिलेगा बिफोर टैक्स, वो आप देखोगे तो इक्कीस सौ इकतीस करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल रहा है बिफोर टैक्स, ठीक है। और अगर पिछले क्वार्टर की बात करें तो पिछले क्वार्टर में जितना कंपनी ने इनकम किया था उससे ज़्यादा तो कंपनी ने खर्चा कर दिया था। उसके चलते दोस्तों हमें यहाँ पे लॉस देखने को मिला था। तकरीबन आप देखोगे तो तीन हज़ार चार सौ ग्यारह करोड़ का लॉस देखने को मिला था, जो कि यहाँ पे आपको ब्रैकेट में देखने को मिलेगा, इसलिए यहाँ पे आपको ये लॉस देखने को मिलेगा, जो कि कंपनी का ओवरऑल जो लॉस रहा था वो तीन हज़ार तीन सौ छन्नू करोड़ का पिछले क्वार्टर में लॉस देखने को मिला था। और अगर हम बात करें पिछले साल सितंबर 2019 में देखा जाए तो उस टाइम पे भी तकरीबन कंपनी ने प्रॉफिट किया था और वो प्रॉफिट सिर्फ चार करोड़ का ही प्रॉफिट किया था, जो कि कंपनी ने जितना इनकम किया था उतना तो कंपनी ने खर्चा कर दिया था। तो सेम ही दोस्तों हमें इनकम और खर्चा देखने को मिला था, तो प्रॉफिट भी फ्लैट ही देखने को मिला था। तो इस तरह के यहाँ पे कंपनी के खर्चे हमें नज़र आ रहे हैं दोस्तों। तो इस क्वार्टर में देखा जाए तो कंपनी ने बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाया हुआ है, कंपनी ने इनकम भी अच्छी की है और खर्चे के ऊपर भी काफ़ी कंट्रोल किया है, जिसके चलते हमें यहाँ पे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स इक्कीस सौ इकतीस करोड़ का देखने को मिल रहा है। और अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें, आफ्टर टैक्स जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है वो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह नंबर की कॉलम पे देखोगे तो इस क्वार्टर में जो नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है वो सोलह सौ बासठ करोड़ का हमें नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है क्वार्टर टू के रिजल्ट्स में। और क्वार्टर वन के रिजल्ट्स की बात करें तो पिछले क्वार्टर में जो हमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा था वो प्रॉफिट तो नहीं था, लेकिन लॉस देखने को मिल रहा था, जो कि काउंट्स में दिखाई रहा है चार हज़ार छः सौ अड़तालीस करोड़ का लॉस रहा था दोस्तों, जो कि पिछले साल की बात करें तो पिछले साल में तकरीबन तीन हज़ार तीन सौ दो करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला था। तो ईयर टू ईयर हमें यहाँ पे प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है, तकरीबन 60 परसेंट के आसपास की हमें गिरावट देखने को मिल रही है ईयर टू ईयर बेसिस पे, जो कि क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे हमें ज़बरदस्त यहाँ पे प्रॉफिट निकलता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि पिछले करोड़ में छियालीस करोड़ का लॉस था, जो कि इस क्वार्टर में सोलह करोड़ का प्रॉफिट आया। लेकिन ईयर टू ईयर देखा जाए तो गिरावट देखने को मिल रही है प्रॉफिट में, लेकिन क्वार्टर टू क्वार्टर हमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि आपको पता ही होगा कि कोविड नाइन्टीन के चलते, लॉकडाउन के चलते हमें ये लॉस देखने को मिला था। अब जिस तरह से दोस्तों सब जगह पे अनलॉक हो रहा है धीरे धीरे, तो कंपनी का कारोबार भी अब पटरी पे आ रहा है, जिसके चलते हमें यहाँ पे प्रॉफिट भी देखने को मिल रहा है। और अगर हम ईपीएस की बात करें तो अर्निंग पर शेयर रेशियो जो निकल के आ रहा है वो मैं यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो इस क्वार्टर में ईपीएस हमें नज़र आ रहा है वो तकरीबन तेरह रुपये तेईस पैसे का हमें ईपीएस देखने को मिल रहा है, जो कि इस बार कंपनी ने प्रॉफिट किया है। तो अर्निंग पर शेयर रेशो यहाँ पे तेरह रुपये तेईस पैसे का निकल के आ रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में कंपनी ने लॉस किया था। तो उसके चलते यहाँ पे तकरीबन उनचालीस रुपये का हमें यहाँ पे अर्निंग पर शेयर रेशो देखने को मिल रहा था, जो कि पिछले साल के मुकाबले देखा जाए तो अर्निंग पर शेयर रेशो अभी भी यहाँ पे काफ़ी कम देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले साल सितंबर 2019 में उनतीस रुपये पच्चीस पैसे अर्निंग पर शेयर रेशियो निकल के आ रहा था। तो अभी यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, लेकिन ईयर टू ईयर बेसिस पे अभी भी परफॉर्मेंस हमें डिक्लाइन नज़र आ रहा है। तो इस तरह के दोस्तों यहाँ पे हमें क्वार्टर टू के रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। तो देखा जाए तो रिजल्ट्स काफ़ी बढ़िया कह सकते हैं, क्वार्टर टू क्वार्टर काफ़ी बढ़िया रिजल्ट्स आए हैं, लेकिन ईयर टू ईयर अभी भी काफ़ी डिक्लाइन नज़र आ रहा है। तो जिस तरह से दोस्तों सब अनलॉक हो जाएगा धीरे धीरे, जैसे अनलॉक हो ही गया है ऑलमोस्ट सब, और देखा जाए तो धीरे धीरे बिजनेस भी फुल कैपेसिटी पे चलना स्टार्ट हो चुका है Tata Steel का। तो अब दोस्तों मुझे लग रहा है कि क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट्स आएंगे उसमें आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे कह सकते हैं, जिसके चलते हमें अच्छी खासी तेज़ी भी देखने को मिली थी। अब दोस्तों जो दो बड़ी खबरें भी निकल के आई है उसके बारे में भी दोस्तों आपको पता होना चाहिए। अगर आपने इन्वेस्ट किया हुआ है Tata Steel में या तो फिर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो और भी दो बड़ी खबरें हैं साथ में, उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो खबर निकल के आई है Tata Steel के रिलेटेड वो आप लोगों के सामने है और बताया जा रहा है कि Tata Steel confirm talk with Sweden's S S A B to sell duct unit. तो जो Tata Steel का यूरोप कंट्री में दोस्तों तकरीबन नीदरलैंड में प्लांट है Tata Steel का, तो उस प्लांट को सेल करने की बात कर रहे हैं और किसके साथ बात कर रहे हैं, स्वीडन एसएसबी करके जो ग्रुप है उसके साथ दोस्तों ये डील होने वाली है। तो इस खबर को मैं थोड़ा विस्तार से आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, proceeds from the sale will be used to lower the debt on Tata Steel's books. तो Tata Steel के ऊपर जो डेप्थ है दोस्तों उस डेप्थ को कम कर रहे हैं दोस्तों। ये जो प्लान सेल करने वाला है Tata Steel, नीदरलैंड का प्लान सेल हो जाएगा तो वहाँ से जो पैसा आएगा उन पैसों से दोस्तों Tata Steel के जो बुक्स के ऊपर जो डेप्थ है उस डेप्थ को कम करने में इस पैसा का यूज़ होने वाला है। तो पेज को मैं थोड़ा और स्क्रॉल करना चाहूँगा। और जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया, जैसा यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया कि Tata Steel का नेदरलैंड में प्लान है और ये यूरोप कंट्री में प्लान है और इस प्लान को स्वीडन एसएसबी ग्रुप के साथ बातचीत हो रही है डील के लिए। और देखा जाए तो उस प्लान का जो कैपेसिटी है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, the Netherlands unit has an annual capacity of 7.5 million tons and तकरीबन 10,000 एम्प्लॉयज़ वहाँ पे काम भी करते हैं। तो इस तरह की यहाँ पे एक खबर निकल के आ रही थी और जो दूसरी खबर निकल के आई है उसके बारे में भी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम द इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट के ऊपर आया है और यहाँ पे भी जो खबर निकल के आई है Tata Steel की मैनेजमेंट की ओर से बताया जा रहा है कि इस क्वार्टर एंड में तकरीबन जो Tata Steel के ऊपर जो डेप्थ था उस डेप्थ में से तकरीबन आठ हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ का डेप्थ कम भी किया हुआ है, डेप्थ रिड्यूस किया हुआ है दोस्तों। तो कंपनी अब धीरे धीरे अपने ऊपर जो डेप्थ है उस डेप्थ को कम भी कर रही है। तो ये भी काफ़ी अच्छे संकेत आ रहे हैं और काफ़ी बढ़िया खबर भी कह सकते हैं Tata Steel के लिए। तो यहाँ पे भी दोस्तों हमें डेप्थ कम होता हुआ नज़र आ रहा है, तो ये भी अपने आप में काफ़ी बढ़िया खबर कह सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको चार्ट के ऊपर लेके जाना चाहूँगा और शॉर्ट टर्म में किस तरह के लेवल और टारगेट आ सकते हैं, इन खबरों के चलते किस तरह का प्राइस मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है उसके ऊपर हम नज़र कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हम ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने Tata Steel का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि शॉर्ट टर्म में हमें किस तरह के लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और फ्राइडे के दिन हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो चार सौ अट्ठासी रुपये के आसपास ही क्लोजिंग देखने को मिली थी। और चार्ट के ऊपर दोस्तों नज़र करोगे तो हमें ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है। जो लास्ट टाइम लो बना रहा था Tata Steel वो तकरीबन 350 के आसपास लो बना रहा था और उसके बाद हमें कंटिन्यूसली दोस्तों एक अच्छी रैली देखने को मिल रही है। और अभी तकरीबन पाँच सौ रुपये के आसपास हमें कहीं ना कहीं ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है कुछ दिनों में ही। तो देखा जाए तो ऑलमोस्ट यहाँ पे डेढ़ सौ पॉइंट की हमें तेज़ी देखने को मिल रही है, कोई बड़ा करेक्शन नहीं है दोस्तों। रॉकेट की तरह ट्रेड करता हुआ हमें Tata Steel नज़र आ रहा है। और रिसेंटली अगर हम रजिस्टेंस सपोर्ट लेवल की बात करें दोस्तों तो जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो चार सौ बासठ का सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है और उसके नीचे नीचे 442 का हमें सपोर्ट लेवल देखने को मिल रहा है। 442 का जो सपोर्ट लेवल है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है, है जो कि पिछली बार भी 442 के आसपास हमें रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ नज़र आ रहा था Tata Steel. वही रेजिस्टेंस लेवल अभी हमें यहाँ पे एज सपोर्ट की तरह देखने को मिलेगा। और चार सौ बासठ का जो सपोर्ट लेवल है वो आपको हल्का सा सपोर्ट लेवल देखने को मिलेगा। और ऊपर के लेवल पे जो रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है वो चार सौ पंचानवे का रजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सब रजिस्टेंस लेवल की बात करें तो 520 के आसपास आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिलेगा। और उसके ऊपर जो रेजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है वो पाँच सौ पैंसठ का रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है। तो इस तरह के यहाँ पे रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट देखने को मिल रहे हैं। और ख़रीदारी की दोस्तों मेरी राय रहेगी कि यहाँ पे मुझे लग रहा है कि जिस तरह से रैली बनी हुई है, जिस तरह से तेज़ी बनी हुई है, थोड़ा बहुत तो करेक्शन आना ही चाहिए दोस्तों। और करेक्शन आता है तो आपको 442 के आसपास आता है तो यहाँ पे दोस्तों आपको ख़रीदारी करनी है। फिर यहाँ से आपको एक बैक बाउंस देखने को मिल सकता है। तो आप जितना इन्वेस्ट करना चाहते हो उसका 50% आप यहाँ पे 442 के आसपास लुढ़कता है तो यहाँ पे आपको ख़रीदारी करनी चाहिए दोस्तों। और जो आपके टारगेट आ सकते हैं शॉर्ट टर्म में वो आपको मैंने आपको बताया, जैसे 521 का और पाँच सौ पैंसठ के टारगेट आप ले सकते हैं। और मेरी राय यही रहेगी कि आप जल्दबाजी में किसी भी तरह का कोई ख़रीदारी ना करिए। जिस तरह से तेज़ी बनी हुई है, हो सकता है थोड़ा बहुत करेक्शन आ भी सकता है। मैं संभावना की बात कर रहा हूँ दोस्तों, गारंटी नहीं दे रहा हूँ, ठीक है। और अगर हम आरएसआई के लेवल्स की बात करें तो जो आरएसआई का लेवल देखने को मिल रहा है वो यहाँ पे देखा जाए तो तकरीबन 78 का आरएसआई का लेवल है, जो कि ऑलमोस्ट एट अस्सी के आसपास हमें आरएसआई का लेवल देखने को मिल रहा है। तो थोड़ा बहुत यहाँ से करेक्शन आने की संभावना है। जैसे ही अस्सी के ऊपर निकल जाएगा दोस्तों तो मुझे लग रहा है कि ओवरबोट जोन में आपको ट्रेड करता हुआ Tata Steel नज़र आएगा, तो वहाँ से थोड़ा बहुत करेक्शन आना तो संभव ही है। तो जो करेक्शन आएगा उस टाइम पे दोस्तों मेरी राय रहेगी आप खरीदारी कर सकते हैं। तो जो मैंने आपको लेवल दिए उन लेवल्स को आप वॉच आउट कीजिए और आप अपना भी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज जरूर कीजिए दोस्तों, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। और ज़ीरोधा में आप अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.